दोस्तो, Redmi और Amazon ने पार्टनर्शिप किया हुआ है और ये प्रोड़क्ट लांच किया है, ये है Redmi Fire TV, ये Redmi F-Series का पहला स्मार्ट टीवी है, जो की 32 इंचेस साइस का है, वैसे जो टीवी है, इसमें आपको patch wall operating system नहीं मिलने वाला है, लेकिन आसान शब्दों में कहें, Amazon का जो Fire TV OS यूज किया गया है, by default, चलिए इसे चेक करते हैं, देखते रहिए, तो ये है Redmi Fire TV का box pack, F-Series 32 inches, और की स्पेक्स यहां पर है, HD resolution, live TV integration के साथ में आता है, vivid picture engine technology इसमें यूज किया गया है, 20 watt का speaker है, डोल भी audio support के साथ में आता है, और क्यूंकि ये Fire TV operating system रन कर रहा है, जो वैसे आपको installation free में मिलने वाला है, तो आपको खुद installation नहीं करना है, अब ये छोटा TV है, तो आम तोर पे इसे जदा करके जो लोग है, ये stand पर ही लगाने वाले हैं, तो box में ये है user manual, installation guide, ये stand दिया हुआ है, प्लास्टिक का बना हुआ है, stand लगाने के लिए कुछ screws, ये ये है special button Alexa के लिए, और एक mute button भी यहाँ पर दिया हुआ है, Amazon Prime, Netflix, Amazon Music और apps के लिए dedicated button यहाँ पर दिया हुआ है, Redmi Fire TV, दोनों का branding यहाँ पर देखने को मिलता है, और box में ये battery भी दिया हुआ है, remote के लिए, और box में है ये TV जिसकी quality बहुत बढ़िया है, अगर आप ये जो sides ह इनके तरफ ध्यान दे, तो इसका जो finishing है, ये मुझे काफी बढ़िया लगा, एकदम premium bezel-less है, जब मैं TV को on करूँगा तब आपको सामझ में आ जाएगा, वैसे side से ये इतना slim तो नहीं है, और पीछे की तरफ, दो USB ports दिया हुआ है, 2.0, audio jack है, AV port है, दो HDMI ports, जिसमें से एक ARC port है, RJ45 और antenna port दिया हुआ है, तो चलिए मैं इसका setup कर लेता हूँ, वैसे ये जो TV है, ये Amazon पर available होगा, और interesting चीज ये होगी, कि अगर आप Amazon का जो ID है, उसके जरीए, इसे खरीदते हैं अपने लिए, तो ये जो setup process है, आपको करने के जरुदने पड़ेगी, automatically आपका जो ID है, और अगर आपके पास Amazon Prime है, तो जो setup है, automatically हो जाएगा, मतलब कि आपको सिर्फ TV को on करना है, और आप directly ये जो fire TV operating system है, इसे use कर पाएंगे, आपको ये जो process है, setup process, ये करने की जरुदने पड़ेगी, ये dual band Wi-Fi support करता है, 5 GHz as well as 2.4 GHz, अब यहाँ पर मुझे Amazon account जो है मेर उसमें login करना पड़ेगा, क्योंकि ये fire tv OS run कर रहा है, जो कि Amazon का ही product है, तो ये जो step है, ये बहुत ही important है, अब क्योंकि मैं already Amazon का जो fire tv stick है, वो use कर रहा हूँ, तो इसने मुझे option दिया हुआ है, कि उसका जो setting है, मैं यहाँ पर transfer कर सकता हूँ, तो मैं वो करता हूँ, ताकि अगर आप worried है, आपका जो data consumption है, उसको लेके, तो ये जो option है, इसे आप setup कर सकते हैं, वैसे आज के जारिक में जो data है, काफी cheap हो चुका है, तो मुझे ये लगता कि ज्यादा करके जो लोग है, ये use करने वाले हैं, तो अब जो process है, almost हो चुका है, और ये जो fire tv OS है, अब य लोड हो गया है, यहाँ पर एक और interesting चीज, आप profile create कर सकते हैं, वैसे ये जो option है, ये मुझे amazon fire tv stick जो है, उस पर भी available था, तो फिलाल ये profile ठीक है, इसमें में जाता हूँ, ये apple airplay भी support करता है, in case अगर आप apple के devices उस कर रहे हैं, तो compatible है, तो ये देखे, ये है default interface, अगर आप समझ गया होंगे कि ये वही सेम चीज है, सिर्फ इतना है कि ये जो चीज है, इसमें built-in है, आपको external dongle connect करने की ज़रूत नहीं है, और display की quality काफी impressive लगा मुझे, तो इसमें amazon prime video है, netflix, youtube और app store का भी option है, जहां से आप बहुत सारे application जो है, उन्हें install कर पाएंगे, ये ये सारे applications available है, अब ये जो Amazon Fire TV Stick है, in fact ये जो Fire TV OS है, इसका interface तो काफी बढ़िया है, प्लस जो content available है, ये भी काफी impressive है, चलिए मैं setting का option है, उसमें जाता हूँ, यहां से आपको वही sim feel आने वाला है, जो कि आपको Amazon Fire TV Stick पर मिलता है, तो वैसा ही interface यहां पर देखने को मिलता ह यहां से आप बहुत सारी चीजों को setup कर सकते हैं, Alexa को भी यहां पर setup कर सकते हैं, और ये है display और audio का setting, ये देखें, Apple AirPlay और HomeKit support के साथ में आता है, क्यूंकि ये HDMI ARC port support करता है, आप external soundbar को भी connect कर सकते हैं, चूंकि आपका जो audio experience है, उसे अलग ही level पर लेके जाने वाला है, ब इतनी जल्दी जो content है वो change हो रहा है, lag बिलकुल भी नहीं कर रहा है, in fact, अभी भी background में कुछ applications लोड हो रहे हैं, और कुछ notifications मुझे मिल रहा है, उसके बावजूद काफी smooth है, ये देखें, चलिए इस पर जो Netflix का content है, वो play करने की कोशिश करते हैं, Netflix का जो program है, इसके लिए dedicated button भी दिया हुआ है, जो remote है उसके उपर, okay तो Netflix लोड हो चुका है, ये 32 inches का display है, और HD resolution के साथ में आता है, 60 Hz, 178 degrees viewing angle है, display काफी बढ़िया है actually, audio की quality भी इसके काफी बढ़िया है, ये 20 watt के output के साथ में आता है, 10 watt के 2 speakers दिया हुआ है, और ये Dolby audio भी support करता है, DTS Virtual X, DTS HD, च voice की quality वाके में काफी बढ़िया है, इस TV का जो specifications है, ये काफी अच्छा है, ये quad core powered है, Bluetooth 5.0 technology यूज़ कर रहा है, 1 GB RAM है और इसमें 8 GB storage space दिया हुआ है, और ये जो app store है, इसमें तकरीबन 12,000 से जादा apps अविलेबल है, ये smart homes भी support करता है, आप TV के जरिए, मतलब की Alexa के जरिए, जो smart home devices है, उससे control कर पाएंगे, तो ये है Redmi Fire TV, बेस्ट TV है, क्योंकि ये Fire TV OS के साथ में आता है, और इसका जो pricing है, ये भी काफी बढ़िया है, 11,999 रुपीस, लेकिन ये जो pricing है, ये limited period के लिए है, office के साथ में है, उसके बाद में इसका जो pricing है, मुझे लगता है तकरीबन 13999 हो जाएगा, तो अगर आप एक 32 inches का TV खरीदें का सोच रहे हैं, ये काफी बढ़िया option है, लिंक मैंने वीडियो के description में दिया हुआ है, और ये जो TV है, आप Amazon से खरीद सकते हैं, वैसे मैं आपको बता दूँ कि, क्योंकि ये Fire TV OS 7 कर रहा है, और इसके लिए आपको Amazon का account होना जरूरी है, और जो Amazon Prime है, वो रहेगा तो बहतर है, देखते रहिए